Hello everyone, how are you? I hope you are you well. Welcome to rank in math. मैं अवनीश आपके लेकर आया हूँ आज class 10th का न्यू टॉपिक। आज हम इसमें बात करने वाले हैं arithmetic progression पे। ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज हम इसमें कवर करेंगे इसके सारे क्वेश्चन, इसके सारे कॉन्सेप्ट, इसके सारे मोस्ट इंपोर्टेंट फार्मूला और साथ में एग्जाम के व्यू से आने वाले जो भी क्वेश्चन है उस सबको सॉल्व करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। arithmetic progression है और तो पहले बात कर लेते हैं कि arithmetic progression कहेंगे किसको। तो a sequence in which the difference obtained by subtracting any term from its preceding term. अब यहाँ पे क्या कर रहा है कि एक sequence ले लेंगे और उस sequence में कोई अगर टर्म लेते हैं और उस टर्म के जस्ट पहले वाला टर्म उसी को बोलते हैं प्रीसीडिंग टर्म। मतलब क्या, किसी टर्म के जस्ट पहले वाला टर्म उसी को बोलते हैं प्रीसीडिंग टर्म। तो वो लेते हैं और उस दोनों का डिफरेंस करते हैं तो एक कांस्टेंट वैल्यू आता है और इसी वैल्यू को जो है ना हम लोग बोलते हैं common difference, वो आगे पढ़ेंगे। तो एक कांस्टेंट वैल्यू आता है और यही हमारा क्या कहलाता है, arithmetic sequence. यानी यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि एक लेते हैं एग्जाम्पल हम फाइव, हमने फिर ले लिया टेन, हमने फिर ले लिया फिफ्टीन, ट्वेंटी, इसी तरह से आगे बहुत सारा नंबर हो जाएगा। तो हमने एक नंबर ले लिया टेन, जस्ट इसके लेते हैं पहले वाला नंबर, उसी को बोलते हैं प्रीसीडिंग टर्म। तो ये नंबर ले लिया। अच्छा ये बताओ ये टेन जो है फाइव से कितना अधिक है? बिल्कुल क्या है, फाइव अधिक है। ये भी क्या है, फाइव ज़्यादा है। ये भी क्या है, फाइव ज़्यादा है। ये जो है इससे फाइव ज़्यादा है। तो यहाँ पे देख रहे हैं एक कांस्टेंट मिल रहा है वैल्यू और इस कांस्टेंट वैल्यू को हम लोग बोलते हैं common difference. क्या बोलते हैं? common difference बोलते हैं। तो यहाँ पे ये हमारा क्या हो गया, arithmetic progression. क्या करेंगे, एक लेंगे sequence, उसमें कोई दो लेंगे टर्म और उसके जस्ट पहले वाले नंबर से क्या करेंगे, उसको करेंगे डिफरेंस। अगर वही चीज सेम वैल्यू किसी भी टर्म के बीच में सेम वैल्यू आएगा, यहाँ भी आ रहा है फाइव, यहाँ भी फाइव, यहाँ भी फाइव, तो हम बोलेंगे कि यह जो sequence है वह AP में है। ओके, अब आगे बात करते हैं sequence क्या होता है। यहाँ पे sequence दिया हुआ है तो यहाँ पे इसका हमने डिफिनेशन लिख दिया है। क्या है कि a set of numbers arrange in some definite order is called a sequence. तो एक हम लेते हैं सेट ऑफ नंबर लेते हैं। फॉर एग्जांपल हम ले रहे हैं सेट ऑफ नंबर टू, हमने लिया, फिर ले लिया फोर, फिर सिक्स, एट, ऐसे हम लेते हैं, बहुत सारा नंबर ले सकते हैं। यहाँ पे क्या दिख रहा है, यह एक डिफिनिट ऑर्डर में है। कैसे?
तो ये जो है फोर टू से ज़्यादा है, सिक्स भी है फोर से टू ज़्यादा है, यानी कि ये क्या एक डिफिनिट ऑर्डर में हो गया। ये हमारा sequence है। तो आपके दिमाग में अब ये है कि सर बताओ कि कि arithmetic progression में और sequence में क्या डिफरेंस है। तो मैं आपको बता दूं कि एक एग्जाम्पल और लेते हैं। एग्जाम्पल नंबर ये मेरा वन हो गया, एक लेते हैं टू, हमने यहाँ यहाँ पे ले लिया टू, फिर हमने ले लिया फोर, फिर हमने एट, सिक्सटीन, थर्टी टू। ये हमारा sequence है। कैसे? तो ये टू है, फोर है, एट है, सिक्सटीन है, थर्टी टू, सब हो रहा है, डबल होते जा रहा है। टू का डबल फोर है, फोर का डबल एट है, एट का डबल सिक्सटीन है। अच्छा, इसको ऐसा बोल सकते हैं कि ये टू है, टू का स्क्वायर है, टू का क्यू है, टू का पावर फोर है, ऐसे ही सब दिया हुआ है। तो ये हमारा sequence है, बट ये AP नहीं है, ये हमारा arithmetic progression नहीं है, क्योंकि arithmetic progression ये कहता है कि कोई भी दो नंबर लेंगे और उसके जस्ट पहले वाले नंबर में से उसको करेंगे सब्ट्रैक्ट, तो एक डिफिनिट जो है ना कांस्टेंट वैल्यू है ना, वो हमको मिलना चाहिए। तो यहाँ पे नहीं मिल पा रहा है। कैसे? अगर हम इस चीज़ में से इसको करते हैं सब्ट्रैक्ट, तो हमको यहाँ पे मिल रहा है टू, लेकिन यहाँ पे तो हमको मिल रहा है फोर ना, यहाँ पे हमको मिल रहा है एट मिल रहा है, यहाँ पे हमको एट मिल रहा है, यहाँ पे हमको मिल रहा है सिक्सटीन। तो देख रहे हैं अलग अलग मिल रहा है, तो ये कैसे हो जाएगा AP? तो हमारा AP नहीं होगा। तो sequence में और AP में यही डिफरेंस है। उसी के लिए हमने क्या किया है, यहाँ पे कुछ यहाँ पे एग्जाम्पल लिया है जिसमें बताना है कि हाँ ये AP है कि नहीं या sequence है कि नहीं। एक चीज़ और, सभी AP sequence होंगे लेकिन सभी sequence AP नहीं होंगे। यहाँ पे दिया है, मैं यहाँ पे एक दो क्वेश्चन करता हूँ, बाकी आप लोग खुद से करना। यहाँ पे एक हमने लिया है, कुछ नंबर लिया है थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व, ये AP है कि नहीं? बिल्कुल है। यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कोई भी दो नंबर लेते हैं और उसके जस्ट पहले वाले नंबर में से उसको करते हैं करते हैं सब्ट्रैक्ट, तो हमको मिलेगा फिक्स वैल्यू। यहाँ पे हमको मिल रहा है, इसके बीच में क्या थ्री मिल रहा है, फिर थ्री मिल रहा है, फिर थ्री मिल रहा है, यानी कि यह AP है। अगर AP है तो sequence भी होगा। क्या होगा? sequence भी होगा। अब आगे फिर देखते हैं ये AP है कि नहीं। तो देख रहे हैं ये फोर है, ये एट है, सिक्सटीन, थर्टी टू, मतलब ये डबल होते जा रहा है। क्या हो रहा है? डबल होते जा रहा है। तो डबल हो रहा है और बीच में डिफरेंस क्या सेम है, चेक कर लेते हैं। एट में से जाएगा फोर क्या होगा? फोर आएगा। सिक्सटीन में से जाएगा एट क्या होगा? एट आएगा। यहाँ पे नहीं होगा, क्योंकि देख क्या देख रहे हैं, हमको एक कांस्टेंट वैल्यू मिलना चाहिए किसी भी टर्म के बीच में, तो ये नहीं हुआ, यानी कि ये हमारा AP नहीं होगा, लेकिन sequence होगा। क्या होगा? sequence होगा। अच्छा ये AP है कि नहीं? बिल्कुल AP है। क्या? क्योंकि ये फाइव है, फाइव है, फाइव है, सब में जीरो हो रहा है। फाइव प्लस जीरो फाइव होगा, फिर फाइव प्लस जीरो, तो सब में क्या हो रहा है? जीरो हो रहा है, यानी कि यहाँ पे कांस्टेंट वैल्यू क्या हमको मिल रहा है? जीरो मिल रहा है। तो यहाँ पे हमारा ये AP हो जाएगा। अगर AP है तो sequence ऑलरेडी होगा ही। उसके बाद आगे यहाँ भी हम एक नंबर लिख देते हैं ऐसे में, सिक्स है, फिर फोर है, फिर टू है, ऐसे जाएगा नंबर, ठीक है ना। तो ये हमारा AP है कि नहीं? बिल्कुल है। चलिए तो क्या है, ये टर्म ले लिए, इसमें से इसके पीछे वाला जो टर्म है यानी कि पहले वाला टर्म है उसको करते हैं सब्ट्रैक्ट। तो क्या होगा, फोर में से जाएगा सिक्स, तो कितना मिलेगा हमको, माइनस टू, यहाँ भी मिलेगा माइनस टू। तो यहाँ भी क्या है कि सब जगह क्या है, कांस्टेंट मिल रहा है वैल्यू, इसका मतलब ये AP है, ये क्या है, AP हमारा है, तो ये भी हमारा क्या होगा, sequence हो जाएगा। आगे ये आपके लिए छोड़ते हैं, कमेंट में इसका बताना कि इसका कि ये AP है कि नहीं। ओके चलिए आगे बात करते हैं। ये हमारा हो गया कुछ डिफरेंस इसका। अब बात करते हैं common difference क्या होता है। तो the fix number is called the common difference. इसके बीच में किसी भी AP लेते हैं उसके बीच में जो फिक्स जो है ना, यहाँ पे फिक्स जो वैल्यू है, ये क्या है, हमारा common difference हो गया। तो यही हमारा क्या होगा, common difference. एक बात और क्या लिखा हुआ है कि that it can be positive, negative और जीरो। ये जो common difference होता है ना, पॉजिटिव भी होगा, निगेटिव भी होगा, जीरो भी होगा। कैसे? तो देखिए यहाँ पे common difference क्या आ रहा है, तो थ्री आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है जीरो, और यहाँ पे देख रहे हैं क्या आ रहा है, माइनस टू, यानी कि पॉजिटिव भी हो गया, निगेटिव भी हो गया और जीरो भी हो गया। तो कभी भी हम क्वेश्चन आ सकता है क्या कि common difference पॉजिटिव होगा, बिल्कुल होगा, निगेटिव भी होगा और क्या होगा, जीरो भी होगा। तो हमने यहाँ पे दो चीज़ कवर कर लिया, क्या है कि arithmetic progression, sequence, नहीं तीन चीज़, arithmetic progression, sequence और common difference, यहाँ पे तीन चीज़ कवर हो गया। अब हम आगे बात करेंगे कि general formula of arithmetic progression का क्या होता है। आइए नाउ तो अब हम बात करते हैं general form of an AP। यहाँ पे दिया हुआ है कि जनरल फॉर्म ऑफ AP जो होता है उसका जो फर्स्ट टर्म ए होता है, फर्स्ट टर्म क्या होगा, ए होगा, इसको दिखाते हैं ए वन से। सेकेंड टर्म जो इसका होगा ए प्लस डी होगा, थर्ड टर्म इसका होगा ए प्लस टू डी, और फोर्थ टर्म क्या होगा ए प्लस थ्री डी, इसी तरह क्या होगा एन हो जाएगा। अब इस पे क्वेश्चन कैसा आएगा वो देख लेते हैं। तो ए इजकल टू टू दिया हुआ है और डी कितना दिया है, फोर दिया हुआ है। तो इस AP का जनरल फॉर्म क्या होगा, आइए इसको लिखते हैं। तो फर्स्ट टर्म लिखेंगे, कैसे लिखेंगे, तो ए लिखेंगे, तो ए कितना दिया है, टू दिया हुआ है, ठीक है, क्या दिया है, टू दिया हुआ है। उसके बाद सेकेंड टर्म लिखना है, तो क्या लिखेंगे, ए प्लस डी, यानी कि क्या हो जाएगा टू प्लस फोर। फिर लिखना है, क्या लिखना है, थर्ड टर्म, तो क्या दिया हुआ है ए प्लस टू इंटू फोर, ये हो गया थर्ड टर्म। फिर क्या होगा इसका फोर्थ टर्म, इसका हो जाएगा टू प्लस थ्री इंटू क्या हो जाएगा फोर। तो हमारा क्या फर्स्ट टर्म क्या हो गया, टू हो गया। सेकेंड कितना हो गया, सिक्स हो गया। थर्ड कितना हो जाएगा, ये हमारा हो गया टेन, और ये कितना हो जाएगा फिर ये हमारा हो जाएगा फोर्टीन। तो इसी तरह से हम लोग आगे इसका निकाल सकते हैं। यहाँ पे दो क्वेश्चन दिया है, सेकेंड और थर्ड, इसको आप खुद से बनाना। ओके, आगे बात करते हैं जनरल टर्म। ये हो गया जनरल फॉर्म, ये हो गया जनरल टर्म। अगर कोई एक AP है उसका फर्स्ट टर्म ए दिया हुआ है और common difference होता है क्या दिया हुआ है डी, common difference क्या दिया है डी, और फर्स्ट टर्म क्या दिया हुआ है ए। तो इस AP का जो है nth टर्म क्या होगा, तो उसको ऐसे लिखेंगे कि A N is equal to A plus N minus one into D. एक ये हो गया फार्मूला, और एक और होता है फार्मूला उसी को बोलते हैं, यानी कि एन एस मतलब हो गया लास्ट टर्म, इसी को बोलते हैं लास्ट टर्म। यहाँ पे दिया हुआ है A plus N minus one into D दिया हुआ है। तो ये दोनों फार्मूला एक ही है। कहीं कहीं पे क्या होता है कि ए लिखा होता है, कहीं पे होता है ए एन, लेकिन दोनों एक ही है। ए एन और एल जो है एक ही चीज़ को बोलते हैं लास्ट टर्म को। तो इस पे क्वेश्चन कैसा आएगा, हमें दे दिया जाएगा कि ए थ्री है, डी दिया है फाइव, एन दिया है सेवन, यानी कि सेवन टर्म दिया हुआ है। देन ए एन क्या होगा, देन ए एन क्या होगा। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं, सब कुछ दिया हुआ है। तो यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे लाएंगे इसका फार्मूला। ए कितना हमारा है, तो ए थ्री है, तो यहाँ पे लिख देंगे थ्री। उसके बाद एन कितना है, तो एन यहाँ पे सेवन दिया हुआ है, तो यहाँ पे रख देंगे सेवन माइनस वन। डी कितना दिया हुआ है, डी हमारा कितना है फाइव, डी कितना है हमारा फाइव दिया हुआ है। तो ये क्या हो गया, थ्री हो गया। तो इसको लिखेंगे थ्री प्लस सेवन में से वन गया क्या, क्या होगा, सिक्स हो जाएगा। सिक्स इंटू हो गया फाइव, थ्री प्लस सिक्स फाइव जा थर्टी, यानी कि यह क्या आ गया थर्टी थ्री। यानी कि इस किसी को AP दिया है, फर्स्ट टर्म ए है, डी ए फाइव है और एन सेवन दिया हुआ है, तो उसका जो लास्ट टर्म होगा उसका एन टर्म जो होगा क्या होगा थर्टी थ्री होगा। तो क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व कर दिए हैं, टू आप लोग खुद से सॉल्व करना। तो ये हमारा ये हो गया। यहाँ पे अब एन का मतलब क्या होता है वो आइए थोड़ा देख, देख, इसको देखते हैं कि एन का मतलब ये क्या है। यहाँ पे लेट सपोज मान लो कि मेरे पास एक AP है two four six eight ten, okay, इसमें कितने टर्म है one two three four five, कितने टर्म है, तीन नंबर ऑफ जो टर्म हो गए ना वही हमारा एन होता है। और क्वेश्चन में ये दे दिया रहेगा, यहाँ पे ये दो नंबर नहीं दिया रहेगा, ओके, ऐसे दे दिया हुआ है। आपको कहेगा कि AP का फर्स्ट टर्म दिया हुआ है, तो आप मान लोगे कि ए इक्वल टू क्या हो गया टू हो गया। डी आप निकाल लोगे, क्या करोगे फोर में क्या होगा फोर माइनस टू क्या होगा टू होगा। ये क्या दिया, ये दिया हुआ है लास्ट टर्म, ये दिया हुआ है ए एन, क्या दिया हुआ है ए एन, कितना दिया है टेन। तो आपसे पूछ देगा कि एन कैसे निकालते हैं, तो आइए इस पर हम आगे बात करते हैं।
नाउ तो अब हम करने जा रहे हैं सम क्वेश्चंस। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये चार क्वेश्चन कर लोगे तो कुछ ऐसा क्वेश्चन आपके बुक में है जो आपका बन जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं अब। यहाँ पे गिवन दिया हुआ है A equal to two, D equal to four and N equal to six. तो यहाँ पे ए एन का निकालना वैल्यू। तो हम जानते हैं क्या कि यहाँ पे लिखेंगे सोल्यूशन। यहाँ पे ए एन का जो होता है फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D. तो यहाँ पे लिखेंगे ए कितना दिया है, टू दिया हुआ है, एन कितना दिया है, सिक्स दिया है, डी कितना दिया है हमारा फोर दिया हुआ है। ओके, यहाँ पे क्या होगा, ये हो गया टू, सिक्स माइनस वन क्या होगा, फाइव इंटू क्या होगा फोर, ये हमारा क्या हो गया टू प्लस ट्वेंटी, यानी कि क्या आ गया ट्वेंटी टू, यानी कि हमारा एन कितना हो जाएगा ट्वेंटी टू। क्लियर है। अब सेकेंड क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि ए दिया है टू, डी दिया है सिक्स, एन दिया है ट्वेंटी सिक्स, तो एन निकालना है। तो यहाँ पे फिर क्या करेंगे, इसको करेंगे सोल्यूशन। हम जानते क्या है कि ए एन इक्वल टू होता है A plus N minus one into D. हमारा यहाँ पे ए एन दिया हुआ है ट्वेंटी सिक्स, ओके रख दिए। ए दिया है टू, यहाँ भी रख दिए इसको। एन हमको नहीं दिया है तो वैसे इसको लिख देंगे एन माइनस वन। डी कितना दिया है सिक्स। अब क्या करेंगे, ये ट्वेंटी सिक्स है, टू प्लस में है, इधर आया क्या होगा ट्वेंटी सिक्स माइनस टू, ये हो गया N minus one into D, D नहीं सिक्स है। अब क्या होगा, ये ट्वेंटी सिक्स क्या होगा, क्या होगा ट्वेंटी फोर हो जाएगा, N minus one into six दिया हुआ है। क्या करेंगे, ए सिक्स से ये क्या होगा कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे आ गया फोर, इक्वल टू क्या होगा एन माइनस वन। अब क्या हो गया, ये माइनस में एन है, इधर क्या होगा प्लस में एन, यहाँ पे लिख देंगे फाइव इक्वल टू एन, यानी कि एन इक्वल टू क्या हो गया फाइव। यहाँ पे एन का वैल्यू क्या आएगा फाइव आएगा। ओके, तो हमारा दो क्वेश्चन बन गया। अब आते हैं थर्ड क्वेश्चन में। यहाँ पे ए इक्वल टू क्या दिया है फोर, एन दिया हुआ है एट, एन दिया हुआ है फोर्टी सिक्स और डी क्या दिया हुआ है नहीं दिया हुआ है। इसका निकालेंगे सोल्यूशन। ओके, ये बहुत ही ईजी है, ये सारे क्वेश्चन बहुत ही ईजी है, इसको आप लोग खुद से भी कर सकते हो, आप इसको खुद से भी कर सकते हो, बट यहाँ पे मैं एक बार इसको सॉल्व कर देता हूँ, उसके बाद इसको आप करना प्रैक्टिस, प्रैक्टिस करोगे तो सवाल और बनेगा। तो यहाँ पे फिर लाएंगे formula, A N equal to क्या होगा A plus N minus one into D. N कितना है फोर्टी सिक्स, ए कितना है फोर दिया है, एन कितना है, एन हमारा एट दिया है, एट माइनस वन, और डी हमको मालूम नहीं है। अब क्या करेंगे, अब क्या करेंगे, इस फोर को ये प्लस में है, इधर लाएंगे क्या होगा माइनस में हो जाएगा, तो forty six minus four equal to क्या हो गया एट माइनस वन तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सेवन और ये डी है तो डी हो जाएगा। अब क्या हो जाएगा, फोर्टी सिक्स माइनस फोर यानी कि forty two equal to seven D, seven से फोर्टी टू कैंसिल हो गया, यानी कि यहाँ पे डी इक्वल टू क्या आ जाएगा हमारा सिक्स आ जाएगा। क्या आ जाएगा सिक्स। तो यहाँ पे डी भी निकल चुका है। अब लास्ट क्वेश्चन इसका है, डी दिया हुआ है एट, एन दिया है ट्वेल्व और एन कितना दिया है एटी फाइव। इसमें निकालना क्या है, आप लिखेंगे then A equal to what, यानी कि इसमें क्या है, इसमें ए निकालना है। फिर लगाएंगे वही फार्मूला, लिखेंगे solution A N equal to क्या होता है, A plus N minus one into D. N कितना दिया है तो एटी फाइव। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, बहुत ईजी। ए कितना दिया है, ए हमको पता ही नहीं है कि ए कितना दिया है। एन कितना दिया है तो ट्वेल्व माइनस वन, डी कितना दिया हमारा एट दिया हुआ है। अब क्या करेंगे यहाँ पे, तो एटी फाइव हो गया, ये हो गया ए, ट्वेल्व और माइनस वन क्या होगा इलेवन आई इंटू एट, ये क्या हो गया एटी फाइव इक्वल टू क्या हो गया ए प्लस एटी एट, क्या हो गया ए प्लस एटी एट। अब क्या करेंगे, इस एटी एट को लाएंगे इस तरफ, तो क्या हो जाएगा ये हमारा eighty five minus eighty eight equal to क्या हो गया ए, यानी कि हमारा ए यहाँ पे क्या होगा माइनस थ्री, ए क्या आएगा हमारा माइनस थ्री। तो आई होप यू कि आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आया होगा। अब चाहो तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, ताकि बाद में इसका प्रैक्टिस करना और इस पर बहुत सारे क्वेश्चन बनेगा। तो यहाँ तक हमारा ये चीज़ हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। तो अब हम बात करने वाले हैं, हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो है sum of the N terms of an AP. एक AP है उसके बहुत सारे एन टर्म दिए हुए हैं और उन एन टर्म का जो ऐड है, जो सम है ना, उसी को बोलते हैं sum of an AP। Okay, अच्छा इसका जो फार्मूला दिया हुआ है ये है N by two into two A plus N minus one into D. N हमारा हो गया नंबर ऑफ टर्म, ए हो गया फर्स्ट टर्म और डी क्या हो गया हमारा common difference. तो उसके बाद इस पे किस टाइप का क्वेश्चन आएगा वो सब यहाँ पे दिया हुआ है और एक एक करके सबको सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन हमारा ये दिया हुआ है कि एक AP दिया हुआ है, इसका सम करना है और उस AP में ये सब टर्म दिया हुआ है इसका, तो यहाँ पे इसको करेंगे सॉल्व। फर्स्ट टर्म क्या दिया हुआ है तो ए कितना दिया है दो, डी कितना दिया है हमारा तो सेवन माइनस टू कितना होगा फाइव।
और यहाँ पे एन दिया हुआ है टेन, बोला है टेंथ टर्म, क्या पूछ रहा है टेंथ टर्म, यानी कि एन दिया हुआ है। तो यहाँ पे लाएंगे फॉर्मूला किसका, एस एन का। तो जस्ट हमने अभी देखा है फॉर्मूला क्या होगा, N by two, two A plus N minus one into D. तो एन के जगह पे रख देंगे एन, ए है वहाँ पे रख देंगे टू, और जहाँ पे डी वहाँ पे रख देंगे फाइव। एन क्या है टेन है, तो टेन रखेंगे, ten by two, two into A क्या है, ए टू है तो टू रखेंगे। एन कितना है टेन है तो टेन रखेंगे, टेन माइनस वन। डी कितना है तो फाइव है, यहाँ पे इसको रख दिए। यहाँ पे टू से हो जाएगा कैंसिल, टेन तो क्या हो जाएगा फाइव, टू टू जा फोर, टेन माइनस वन नाइन हो गया, और नाइन इंटू फाइव यानी कि फोर्टी फाइव। ओके, तो five into four plus forty five यानी कि फोर्टी नाइन, और इसको जब करेंगे मल्टीप्लाई तो आएगा हमारा टू हंड्रेड फोर्टी फाइव, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सम होगा वो आएगा two hundred forty five. Same question आपके लिए मैं यहाँ पे रखा हूँ, ये क्वेश्चन आप लोग को इसको करना सॉल्व, ये बहुत ईजी क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है बस नंबर चेंज है। क्वेश्चन नंबर थर्ड में आते हैं, यहाँ भी सम करना है लेकिन क्वेश्चन थोड़ा चेंज है। यहाँ पे एन दिया हुआ है लेकिन यहाँ पे दिया हुआ है ए एन, यानी कि ये दिया है लास्ट टर्म दिया हुआ है यहाँ पे। तो यहाँ पे जब लास्ट टर्म दिया हुआ है हमको चाहिए फार्मूला में एन दिया हुआ है ए एन, तो पहले तो हमको मालूम करना पड़ेगा ना एन की एन कितना होगा। तो यहाँ पे पहले मालूम करेंगे एन, उसके लिए लगाएंगे फार्मूला इसका जो जनरल टर्म जो होता है उसका formula A N equal to, वो यहाँ पे लगाएंगे फार्मूला। उसके बाद वहाँ से निकाल लेंगे एन का वैल्यू और आफ्टर क्या करेंगे निकाल लेंगे उसका एस एन। इसको करते हैं सॉल्व। तो यहाँ पे हमारा ए जो दिया है वो दे दिया है फोर, डी भी दिया हुआ है, मतलब एट माइनस फोर करेंगे तो फोर ही आएगा। और यहाँ पे ए एन कितना दिया हुआ है, ए एन सिक्सटी फोर दिया हुआ है, तो यहाँ से हम निकाल लेंगे ए एन। तो ए एन का फॉर्मूला पता है क्या होता है, A plus N minus one into D. तो एन हमारा दिया हुआ है सिक्सटी फोर, तो सिक्सटी फोर यहाँ पे रख दिए। ए हमारा कितना दिया हुआ है, ए दिया हुआ है शायद फोर दिया हुआ है, राइट, फोर दिया हुआ है। और एन हमको मालूम नहीं है, एन माइनस वन, डी कितना दिया है फोर। आप क्या करेंगे, ये प्लस में फोर है तो जैसा ही लाएंगे इस तरफ तो हो जाएगा माइनस में, यानी कि सिक्सटी फोर माइनस क्या हो जाएगा फोर, ये हो गया N minus one into four. ये क्या हो जाएगा, इसमें हो जाएगा माइनस, यानी कि क्या होगा सिक्सटी फोर माइनस फोर क्या होगा सिक्सटी इंटू हो गया N minus one into four. Four यहाँ पे इंटू में है, इधर आएगा तो डिवाइड में आएगा, और इसको जब करेंगे कैंसिल तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फिफ्टीन टाइम्स में, यानी कि फिफ्टीन टाइम्स में क्या होगा फोर से सिक्सटी हो जाएगा कैंसिल, तो fifteen equal to N minus one. यहाँ पे माइनस वन है, इस माइनस वन को जब लाएंगे इस तरफ तो हो जाएगा प्लस में। ये चीज़ आपको मालूम होना चाहिए क्या कोई भी नंबर अगर माइनस में है तो अगर इक्वल टू जाएगा उस तरफ तो हो जाएगा प्लस में, अगर प्लस में है तो क्या हो जाएगा माइनस में।
तो यहाँ पे ये चीज़ हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे एन इक्वल टू क्या होगा, सिक्सटीन। तो हमारा तो एन तो निकल गया, अब निकालना है एस एन, लगाएंगे फॉर्मूला, क्वेश्चन बन जाएगा N by two, two A plus N minus one into D. Okay, यहाँ पे ये नहीं होगा, यहाँ पे होगा बिग ब्रैकेट। चलो, तो यहाँ पे एन कितना हमारा है, एन हमारा अभी निकाल रहे हैं जस्ट, क्या है sixteen by two, two into A कितना है तो फोर है, और फिर यहाँ पे एन कितना है तो एन हम यहाँ पे निकाले हैं sixteen, sixteen minus one, D कितना है, डी भी हमारा फोर ए है, तो टू से करेंगे सिक्सटीन को कैंसिल, तो ये हमारा हो गया एट, टू फोर जा एट, सिक्सटीन माइनस वन फिफ्टीन, और फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, यानी कि ये हो गया एट प्लस एट और प्लस सिक्सटी एट, तो क्या होगा सिक्सटी एट, सॉरी प्लस नहीं होगा, यहाँ पे इंटू होगा, तो क्या होगा एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर का फोर कैरी सिक्स हो गया, और एट सीधा क्या होगा फोर्टी, फोर्टी एट, और फोर्टी एट और सिक्स क्या हो जाएगा फिफ्टी फोर। तो यहाँ पे हमारा एस एन जो होगा ना क्या होगा फाइव हंड्रेड फिफ्टी फोर। अच्छा, लास्ट क्वेश्चन बना हुआ है, बच-, बचा हुआ है, लास्ट क्वेश्चन बचा हुआ है, तो इसमें हम देखते हैं क्या है, ए हमारा फोर दिया हुआ है, डी दिया है सिक्स, और एन, एन कितना दिया हुआ है एट दिया हुआ है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे लगाएंगे फॉर्मूला, लगाएंगे एस एन का, ये सिंपली यहाँ पे लगाएंगे फॉर्मूला एस एन का बन जाएगा, क्या होगा formula N by two into two A plus N minus one into D, N कितना हमारा है एट है by two, two into A कितना हमारा है तो फोर है, उसके बाद एट माइनस वन हो गया, डी कितना है तो सिक्स दिया हुआ है, और इसको करेंगे कैंसिल, ये हो गया फोर, ये क्या होगा फोर टू जा एट, ये होगा nine, eight minus one seven, और सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, ये क्या हो गया फोर प्लस एट और प्लस फोर्टी टू क्या होगा फिफ्टी, यहाँ पे सॉरी इन टू होगा, ये आ गया हमारा टू हंड्रेड, तो इसका होगा टू हंड्रेड। I hope you कि आपको इसमें सारा क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब इस पर आप क्वेश्चन बनाओगे, अगर इस टाइप का क्वेश्चन होगा तो हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। और आगे हम बात करने वाले हैं इसमें एक्सरसाइज का, तो वो करेंगे सॉल्व। सो, तो यहीं पे इसको करते हैं एंड, क्योंकि वीडियो लंबा ना हो इसीलिए। तो आज हमने क्या देखा, आज हमने देखा कि arithmetic progression क्या होता है, sequence क्या होता है, common difference क्या होता है, सम ऑफ nth टर्म कैसे निकालते हैं, जनरल टर्म क्या होता है, लास्ट टर्म कैसे निकालते हैं, और हमने कुछ क्वेश्चन भी किया है जो एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और उस पर आप करोगे प्रैक्टिस तो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपका बन जाएगा। और आपके लिए हम लेकर आ रहे हैं class 10th का जो एन सी ई आर टी का बुक है, उसके arithmetic progression का सारे क्वेश्चन का एक वीडियो, जिसमें हम सभी, आ, क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में।